अगर राहुल गांधी का ऑफिस को एएम और पीएम का बीच में जो फ़र्क है वो नहीं पता, तो एक दिन वो कैसे सोचते हैं कि पीएमओ को चलाएंगे। उन्होंने रा-, राहुल गांधी को सलाह दिया था कि आपको कैबिनेट में आना चाहिए और प्रशासन कैसे चलाना पड़ता है उसका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है। राहुल गांधी एक सवाल से दूसरा सवाल बहुत जल्दी, एक सब्जेक्ट से दूसरा सब्जेक्ट बहुत जल्दी, अ, मतलब, अ, जाते हैं। तो वो उनको लगा कि पता नहीं कितना इनको समझ आ रहे हैं या कितना वो एब्जॉर्ब कर रहे हैं। सोनिया जी अपना इंटरेस्ट और अपना परिवार के इंटरेस्ट सेफगार्ड कर, कर रहे थे। पचास साल मेरा फादर पचास साल से भी ऊपर पॉलिटिक्स में रहे और तो नेचुरली उनके विषय में अगर मैं लिखूंगी और उनको डायरीज कोट करके उनका साथ मेरा जो कन्वर्सेशंस हुए हैं उनको कोट करके अगर मैं लिखूंगी तो उसमें तो कंट्रोवर्सी होगी, उसमें तो कोई बड़ी बात नहीं है। तो कुछ विषय विषय ऐसे हैं तो जिसमें कंट्रोवर्सी होना है। पॉलिटिक्स एक फील्ड ही ऐसे हैं कि जिसमें जो कंट्रोवर्सीज को बहुत जल्दी क्रिएट करते हैं।
एक मैम बहुत अच्छा किस्सा है ए एम पी एम का, क्या है मैम वो किस्सा?
आ, एक दिन राहुल गांधी जी मेरे फादर के साथ मिलने के लिए आए और बाबा तब मुगल गार्डन में वॉक ले रहे थे प्रेसिडेंट, तो मिले वो ऐसे। फिर बाद में पता चला कि राहुल गांधी जी शाम को मिलने के लिए आ-, आने वाले थे। तो राहुल गांधी का ऑफिस उन्होंने गलती से, अ, शाम की जगह उनको सुबह बता दी। तो मुझे एडीसी से, अ, पता चला। तो फिर मैंने जब अपने बा-, बाबा के से जिक्र करी इस बात को, तो उन्होंने बोला कि थोड़ा सरकास्टिकली उन्होंने बोला कि अगर राहुल गांधी का ऑफिस को एएम और पीएम का बीच, बीच में जो फ़र्क है वो नहीं पता, तो एक दिन वो कैसे सोचते हैं कि पीएमओ को चलाएंगे।
एक मैम आपने एक और दावा किया है इस किताब में कि माननीय पूर्व राष्ट्रपति जी ने कहा था कि राहुल गांधी बहुत कर्टियस हैं, फुल ऑफ क्वेश्चंस हैं, लेकिन पॉलिटिकली इमेच्योर हैं। कैसे?
आ, उनको ये लगा राहुल गांधी जी की कुछ स्टेटमेंट्स में, राहुल गांधी जी की देखिए बारे में ऑब्वियसली आप लोग मीडिया के लोग हैं, आप पूछेंगे, बहुत ज़्यादा, लेकिन उनकी डायरीज़ में बहुत ज़्यादा राहुल गांधी जी के बारे में है नहीं, बहुत ज़्यादा कुछ इंट्रैक्शंस कुछ यूपीए का टाइम पे हुआ है और, अ, कुछ जब प्रेसिडेंट थे तो राहुल गांधी उनसे मिलने के लिए आते थे। तो उनका जो ऑब्जर्वेशंस राहुल गांधी के बारे में रहा उसके बारे में, अ, मैंने बताया कि वो उन्होंने लिखा कि राहुल गांधी जी बहुत ही कर्टियस हैं और बहुत सारे सवाल करते हैं, जो कि उनको अच्छा लगा कि ये जानना चाहते हैं कि बहुत सारे सवाल कर रहे हैं। लेकिन उनको ये भी लगा कि राहुल गांधी एक सवाल से दूसरा सवाल बहुत जल्दी, एक सब्जेक्ट से दूसरा सब्जेक्ट बहुत जल्दी, अ, मतलब, अ, जाते हैं। तो वो उनको लगा कि पता नहीं कितना इनको समझ आ रहे हैं या कितना वो एब्जॉर्ब कर रहे हैं। इसमें बारे में भी मेरा फादर का उन्होंने लिखा, ऑब्जर्वेशन लिखा इस विषय पे।
ठीक है, एक बार समझाने समझाने में ही प्रणब दा ने कहा था कि आपको कैबिनेट में आना चाहिए, थोड़ा एक्सपीरियंस लेना चाहिए, प्रशासन की समझ मानी नहीं उन्होंने।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। उन्होंने रा, राहुल गांधी को सलाह दिया था कि आपको कैबिनेट में आना चाहिए और प्रशासन कैसे चलाना पड़ता है उसका हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होना बहुत ज़रूरी है।
जिस तरीके से आपने कहा कि प्रणब दा ने कई सारे मंत्रियों और प्रधानमंत्रियों के साथ काम किया है, ये भी है कि वो खुद भी प्रधानमंत्री बनना चाहते थे।
हाँ, बिल्कुल बनना चाहते थे, लेकिन उनको ये भी पता था कि वो बनना चाहते हैं लेकिन वो बन नहीं पाएंगे। तो इस बात को उन पर उन पे उन वो कोई डिसइल्यूशनमेंट में नहीं था कि एक दिन बनेंगे, बट हाँ ऑफ कोर्स वो बनना चाहते थे। ये बात खुलकर मैंने एक बार उनसे पूछा था कि आप प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, तो उन्होंने बोला बिल्कुल, कोई भी सीरियस पॉलिटिशियन प्रधानमंत्री बनना चाहेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं बनूंगा। तो
आपने पूछा नहीं क्यों ऐसा?
बिल्कुल मैंने पूछा तो उनका कहना यही था कि sonia gandhi जी का उन, उनको शायद sonia gandhi जी को लगा होगा कि एक दिन वो हो सकता है कि sonia gandhi जी का अथॉरिटी चैलेंज करे। तो मैंने ये बात पूछा कि मैं आप क्या चैलेंज करते? तो उन्होंने कहा कि चैलेंज करता या नहीं करता, that is not the question, but sonia gandhi ji को ऐसे लगा, उन्होंने बड़ा बोला देखिए politics cut throat world of politics, you know, यहाँ सब कोई चाहता है कि सबसे पहले अपना इंटरेस्ट और अपना परिवार के इंटरेस्ट सेफ गार्ड करे। तो सोनिया जी अपना इंटरेस्ट और अपना परिवार के इंटरेस्ट सेफ गार्ड कर, कर रहे थे और उनको जिनको सही लगा कि वो आ, सोनिया जी की अथॉरिटी चैलेंज नहीं करेंगे, उनको बनाया। तो इसमें कोई आर्गूमेंट की कोई बात ही नहीं है।